तब नेपाल को न कहीं से कर्जा लेने की ज़रूरत है और न ही अनुदान लेने की ज़रूरत है। तब नेपाल का अपना ही पैसा बहुत हो जाएगा। नमस्कार नेपाली मित्रों, आपको बताएँगे कि नेपाल से यदि भ्रष्टाचार खत्म हो गया तो प्रत्येक नेपाली आज की अपेक्षा ढाई गुना, तीन गुना ज़्यादा धनी हो जाएगा। भारत से ज़्यादा इनकम पर कैपिटा प्रति व्यक्ति आय नेपालियों की हो जाएगी। दूसरा बताएँगे कि अभी भी नेपाल में बहुत सारे ईमानदार नेता मौजूद हैं, भले ही वो नजर में नहीं आ रहे हैं, लेकिन बिल्कुल नेपाल में अभी भी ईमानदार नेता बचे हुए हैं। तीसरा बताएँगे कि क्या नेपाल के लिए लोकतंत्र अच्छा है कि मोनार्की राजा, राजा का शासन अच्छा है या कम्युनिस्ट एक दलीय शासन प्रणाली अच्छा है, ये भी बताएँगे। तो पहला ये जान लीजिए कि भ्रष्टाचार यदि खत्म हो गया तो प्रत्येक नेपाली ढाई गुना तीन गुना ज्यादा धनी हो जाएगा। इसका कारण ये है कि नेपाल के खजाने में ज्यादा पैसा होगा, सरकार देश के विकास में ज्यादा पैसा खर्चा करेगी, उद्योग धंधे लगाएगी, कुछ करेगी। सरकार तभी ना ये काम करेगी जब सरकार के पास पैसा होगा। एक एग्जाम्पल से समझिए, नेपाल को भंसार से लगभग आठ खरब या दस खरब रुपए आता है। कब आता है? जब हजार किलो माल नेपाल में ले जाना है और 200 किलो का भंसार, 300 किलो का भंसार होता है, 700 किलो का भंसार व्यक्तिगत लोगों की जेब में चले जाता है। अगर पूरे का पूरा हजार किलो का भंसार होगा तो कितना पैसा आएगा सोचिए। ढाई गुना तीन गुना पैसा बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? बिल्कुल बढ़ जाएगा। इसी प्रकार हर संस्थान में नेपाल में ऐसे ही चल रहा है। आप सोच लिए होंगे, समझ लिए होंगे कि भंसार का ही पैसा यदि आठ खरब रुपए होता है और पूरा भंसार यदि टैक्स चुका देते हैं लोग तो यह पैसा 24 खरब रुपए तक जा सकता है। तो इसी भ्रष्टाचार को रवि लामिछाने खत्म करना चाहते हैं। बालेन शाह भी मौन समर्थन कहीं ना कहीं दे रहे हैं रवि लामिछाने को, और भी कुछ नेता मौजूद हैं जो रवि लामिछाने को समर्थन दे रहे हैं। यहां तक कि विपक्षी पार्टियों के लोग भी रवि लामिछाने को मौन समर्थन दे रहे हैं, क्योंकि जो नेता ईमानदार होगा वो कभी भी बेईमान का साथ नहीं देगा, भले ही वो उसकी पार्टी का क्यों ना हो। रवि लामिछाने ने फाइल खुलवाई तो नेपाल में गठबंधन ही टूट गया और नया गठबंधन बनने जा रहा है। सोचिए, ऐसा किसी देश में नहीं होता कि अपराधी की फाइल खुलवाओ और सरकार ही गिर गई, सरकार ही टूट गई, गठबंधन टूट गया। ऐसा कहीं नहीं होता है, नेपाल में ही हो रहा है मात्र। एक चीज दिमाग में रख लीजिए कि नेपाल में अभी भी ईमानदार नेता बचे हुए हैं। अगर ये ईमानदार नेता नहीं होते, एक दलीय शासन प्रणाली यदि होती नेपाल में, तो करप्शन 50% हो जाता जीडीपी का। तब बोलने वाला कोई नहीं था, क्योंकि एक दल का राज है, वो जो मर्जी वो करे। देखिए, नेपाल में लोगों का कहना है कि लोकतंत्र है, इस कारण भ्रष्टाचार हो रहा है, राजा ही सही है। ये बात तो बिल्कुल सही है कि राजा ही होता तो बहुत अच्छा था, ज़्यादा पावर राजा के हाथ में ही होती तो बहुत अच्छा था, लेकिन राजा तो हटा दिया गया। अब राजा विकल्प है नहीं, क्योंकि राजा के आने की संभावनाएँ ना के बराबर है। अब दो ही विकल्प बचते हैं नेपाल के पास, या तो लोकतंत्र बहुदलीय शासन प्रणाली या कम्युनिस्ट एक दलीय शासन प्रणाली। अब सोचिए, जब बहुदलीय शासन प्रणाली में इतने घोटाले हो रहे हैं, जहाँ पर कि विपक्ष मौजूद है और विपक्ष हल्ला मचा रहा है कि भाई यहाँ घोटाला हो गया, यहाँ घोटाला हो गया, ठीक, वहीं अगर मोनार्की आ जाए, वो एक दलीय शासन प्रणाली आ जाएगी, तब विपक्ष रहेगा ही नहीं। तो ये जो फाइलें खुल रही है भ्रष्टाचार की, तो इनको कौन खोलेगा? सोचिए। अब नेपालियों को लगता होगा कि हम हमारे यहाँ तो कम्युनिस्ट शासन हो जाएगा और हमारे कम्युनिस्ट नेता भी चाइनीज कम्युनिस्ट जैसे होंगे। आपके कम्युनिस्ट नेता चाइनीज कम्युनिस्ट जैसे बिल्कुल नहीं होंगे, बल्कि एक दलीय शासन प्रणाली होती है तो आपके नेता इतना भ्रष्टाचार कर देंगे जब कि सामने वाला तो बोल ही नहीं पाएगा। एक दलीय शासन प्रणाली में क्या होता है कि सरकार के खिलाफ कोई नहीं बोल सकता है और सरकार जो मर्जी करे। जैसे चाइना में आठ करोड़ लोग हैं कम्युनिस्ट पार्टी से जुड़े हुए, आपको पता होना चाहिए ये आठ के आठ करोड़ लोग सब करोड़पति हैं। सोचिए, ये सब धनी लोग हैं। जो चाइना में धन जिसके पास आ जाता है वो कम्युनिस्ट पार्टी ज्वाइन कर लेता है, क्योंकि तब बोलने वाला कोई नहीं होता। हालाँकि चाइना ने अपने देश की जनता को बिल्कुल खुश रखा है, दस हजार डॉलर कर दी उसने अपनी प्रति व्यक्ति आई, बहुत अच्छा काम किया चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी ने। लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम यह भी तो है कि चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के सभी लोग करोड़पति हैं, तो चाइना में भी भ्रष्टाचार है लेकिन उतना नहीं, जनता खुश है चाइना की अपनी सरकार से। और नेपाल के कम्युनिस्ट नेता या एक दलीय शासन प्रणाली आती है, वो कभी भी चाइनीज जैसे हो ही नहीं सकते, कोई चांस ही नहीं है। भारत के कम्युनिस्ट ये केवल नाम मात्र के होते हैं कम्युनिस्ट, भारत के हो और चाहे नेपाल के हो, इनका मुख्य काम होता है हिंदू धर्म को खत्म करना, क्रिश्चियनीकरण करवा देना, बस बात खत्म। यही हमने देखा है अब तक। हिंदू और बौद्ध लोगों का झगड़ा लगवाना आपस में, भारत के कम्युनिस्ट भी यही काम करते हैं, नेपाली कम्युनिस्ट भी यही काम कर रहे हैं कई सालों से। तो ये कंफर्म है, अगर एक दलीय शासन प्रणाली नेपाल में आ जाएगी, एक पार्टी रूल आ जाएगा, तो विपक्ष रहेगा नहीं, तब ये भ्रष्टाचार की फाइलें नहीं खुलेंगी। अभी भी नेपाल में देशभक्त नेता मौजूद हैं और वो इन फाइलों को खुलवाने के लिए मौन समर्थन देते हैं रवि लामिछाने को। अकेले रवि लामिछाने ये सब नहीं कर पाएँगे, उनको समर्थन है ईमानदार नेताओं का। तो फिलहाल के लिए इस समय तो लोकतंत्र ही सही है नेपाल के लिए। भले ही आप में से बहुत सारे लोग लोकतंत्र का विरोध करते हैं। देखिए, लोकतंत्र ही सही है। सबसे अच्छा होता कि राजा को पूरी पावर दी जाती है, क्योंकि घर का जब एक मालिक होता है तो घर को सही चलाता है, क्योंकि उसे तब पता है जो करना है मुझे ही करना है। अपने परिवार को भूखा रखना है तो मेरा ही परिवार भूख से मरेगा, और अगर खूब खाना खिलाना है तो मेरा ही परिवार खुश रहेगा। या तो सौ परसेंट पावर राजा के हाथ में दे दी जाए तो ऐसा होगा नहीं। तो कम्युनिस्ट एक दलीय शासन प्रणाली की अपेक्षा अभी बहुदलीय शासन प्रणाली अच्छा है, क्योंकि कम से कम भ्रष्टाचारियों के खिलाफ फाइलें तो खुल रही है। और लोकतंत्र भी अगर हट गया नेपाल से तो भ्रष्टाचार बहुत बढ़ जाएँगे, उनके खिलाफ कोई बोलने वाला नहीं रहेगा, जो बोलेगा उसे जेल में डाल दिया जाएगा। इसलिए जो नेपाली कह रहे हैं कि लोकतंत्र हटाओ नेपाल से, वो गलत बोल रहे हैं, वो नेपाल को बर्बाद करना चाहते हैं। अभी ईमानदारी लोग तो कुछ बोल रहे हैं ना, तब तो कोई नहीं बोल पाएगा। जब एक दलीय शासन कम्युनिस्ट वाला आ जाएगा तब तो कोई बोल ही नहीं पाएगा सरकार के खिलाफ, तब सरकार जो मर्जी वो करे देश में। और इतने ईमानदार तो आपके नेता हैं नहीं, चाइनीज जैसे तो है नहीं कि पैसा कमाएं तो उस पर देश पे लगाएं। आपके नेता पैसा कमाएंगे तो देश पे कोई नहीं लगाने वाला। तो कुल मिला जुला के भ्रष्टाचार यदि नेपाल से खत्म होता है तो सोच लीजिए टैक्स का पूरा पैसा सरकार के खाते में जाएगा, वो पैसा देश पर लगेगा, देश का विकास होगा, उद्योग धंधे खुलेंगे, रेलवे लाइनें बनेंगी, व्यापार की सुविधा होगी, जनता धनी होगी। भ्रष्टाचार खत्म करना होगा। हमें तो लगता है कि अगर सारे भ्रष्टाचारों को पिछले दस साल का हम जोड़ेंगे तो वो नेपाल की जीडीपी से ज्यादा हो जाएगा। तब नेपाल को न कहीं से कर्जा लेने की जरूरत है और न ही अनुदान लेने की जरूरत है। तब नेपाल का अपना ही पैसा बहुत हो जाएगा। तो ये जो रवि लामिछाने भ्रष्टाचार के फाइलें खोल रहे हैं, ये बहुत अच्छा कर रहे हैं। हालांकि सरकार इन पे प्रेशर डाल रही है, रवि लामिछाने को किनारा करना चाहती है, बालेन शाह जैसे लोगों का मुंह बंद करवाना चाहती है। जो भी हो, लेकिन एक चीज कंफर्म हो गया कि अब नेपाली नेता बचने वाले नहीं हैं। संविधान संशोधन करना चाहते हैं ये लोग ताकि फाइलें बंद रहें, और संविधान संशोधन नहीं कर पाएंगे और इनके खिलाफ फाइलें खुलेंगी, क्योंकि नेपाल में अभी भी बहुत सारे ईमानदार नेता मौजूद हैं जो नेपाल के लिए सोचते हैं। तो दोस्तों, फिलहाल के लिए नेपाल के लिए लोकतंत्र शासन प्रणाली ही अच्छा है। एक दलीय शासन प्रणाली आएगी तो कोई भ्रष्टाचारी के खिलाफ फाइल नहीं खुलने वाली। धन्यवाद।